नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मणिपुर में एक बार फिर हिंसा भड़की। काकचिंग जिले के सेरो गांवों में कुछ लोगों ने 100 घरों में आग लगा दी। इसमें कांग्रेस विधायक रंजीत सिंह का घर भी शामिल है। राज्य में 3 मई से मैतेई और कुकी समुदाय के लोगों के बीच झड़प हो रही है। ताजा घटना को किस समुदाय के लोगों ने अंजाम दिया है, इसके बारे में जानकारी नहीं मिली है। राज्य में 3 मई को हिंसा शुरू हुई थी। अब तक 98 लोगों की मौत हो चुकी है, 310 लोग घायल हो चुके हैं। वहीं 37,000 से ज्यादा लोगों को राहत शिविर में शिफ्ट किया गया। हिंसा के चलते 11 से ज्यादा जिले प्रभावित हुए हैं। अधिकारियों के मुताबिक रविवार शाम को कुछ लोग सेरो गांव में आए और उन्होंने विधायक रंजीत के घर में तोड़फोड़ शुरू कर दी। विधायक और उनका परिवार बाल-बाल बच गया। हिंसक भीड़ ने कई घरों को आग के हवाले कर दिया। एक सीनियर पुलिस अधिकारी ने बताया, आग लगने के बाद घरों से लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गया है। उन्हें राहत शिविर में पहुंचाया गया है। फायर ब्रिगेड ने बाद में आग पर काबू पाया। भीड़ ने जिले के ग्रामीण इलाकों में तैनात बीएसएफ के एक दल पर भी गोलीबारी की। पोस्ट पर मोर्टार से हमला भी किया गया। अभी तक कोई जवान हताहत नहीं हुआ है। पुलिस को संदेह है कि बीएसएफ पोस्ट पर हमले के लिए संदिग्ध लोगों ने चुराए गए हथियारों का इस्तेमाल किया। इस बीच सुरक्षा बलों और हिंसक भीड़ के बीच गोलीबारी की भी सूचना मिली।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।